हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। कई बार महिलाएं pregnancy conceive करना चाहती हैं और बहुत लंबे समय से कोशिश भी कर रही होती हैं, पर वो कुछ ऐसी गलतियां कर देती हैं जिनकी वजह से उनकी pregnancy conceive नहीं हो पाती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको किन बातों का खास ख्याल रखना है और अगर आप pregnancy conceive करना चाहती हैं तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए ताकि आपकी pregnancy जल्दी से जल्दी कंफर्म हो सके। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। और pregnancy के बाद पेरेंटिंग से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर I card में दिया गया है। देखिए, pregnancy conceive करने के लिए महिला को कुछ खास बातों का ख्याल रखना पड़ता है ताकि आगे चलकर उन्हें परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो इसमें सबसे पहली चीज़ है कि जैसे ही आप pregnancy की प्लानिंग करते हैं किसी गायनिक से मिल लें। ऐसा करने से अगर आपको कोई भी pregnancy रिलेटेड दिक्कत होगी तो उसे समय रहते सही किया जा सकेगा। साथ ही साथ आपको एक हेल्दी pregnancy conceive करने में भी मदद मिलेगी। इसके अलावा डॉक्टर आपको जो भी सजेस्ट करें उसके हिसाब से आप अपनी लाइफ स्टाइल में चेंजेस करें। ऐसा करने से आपकी pregnancy को कंसीव करने के अच्छे चांसेस बन जाएंगे और आपको pregnancy में होने वाली समस्याएं भी कम हो सकती हैं, जिससे डिलीवरी के बाद रिकवरी में भी आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। अगर आपको कोई बीमारी है और ये बात आप पहले से जानते हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर डिस्कस कर लें। इसके अलावा अब मैं जो बातें आपको बताने जा रही हूँ उन बातों का खास ख्याल रखें। डॉक्टर से मिलकर फाइब्रोइड्स या फिर एंडोमेट्रियोसिस पॉसिबिलिटी के लिए जांच करवा लें। इसके अलावा अगर आपके परिवार में किसी को डाउन सिंड्रोम है या थैलेसीमिया का इतिहास रहा है तो इसे भी एक बार डॉक्टर से बात कर लें और उन्हें बता दें। इसके अलावा अगर आपको यूरिन पास करने में प्रॉब्लम होती है तो आप एक बार डॉक्टर से इसके बारे में ज़रूर बात करें। हो सकता है कि आपको यूरिन रूट में कोई इन्फेक्शन हो और अगर ऐसा है तो आपको pregnancy conceive करने के लिए इसका जांच और इसका इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको pregnancy आसानी से कंसीव हो सके और आगे चलकर आपको कोई भी दिक्कत ना आए। इसके अलावा अगर आपको diabetes, thyroid, asthma, kidney, heart से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो इसके लिए आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर बात करें, क्योंकि जितनी भी महिलाएं pregnancy conceive करती हैं उनमें से 20% महिलाओं को इनमें से कोई ना कोई परेशानी होती है जिसकी वजह से उनको pregnancy conceive नहीं होती। अगर आपको भी ऐसी कोई परेशानी है तो pregnancy conceive करने से पहले डॉक्टर की दवाइयों की मदद से इनको ठीक कर लें या फिर इनको कंट्रोल में कर लें ताकि आपको pregnancy के दौरान इनकी वजह से कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा pregnancy conceive करने से पहले आप HIV, hepatitis B, syphilis इन सभी के टेस्ट जरूर करवा लें, क्योंकि प्रेग्नेंट होना ही सिर्फ आपकी जिम्मेदारी नहीं है, आपकी जिम्मेदारी ये भी है कि अगर आप pregnancy conceive करते हैं तो एक हेल्दी बच्चे को जन्म दें और आपको डिलीवरी के समय कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना हो। साथ के साथ कोई भी ऐसा इन्फेक्शन जो कि आपके थ्रू बच्चे तक पहुंच सकता है वो बच्चे तक ना पहुंचे, ये भी आप ही की जिम्मेदारी है। तो इसलिए ये सारे टेस्ट आप जरूर करवा लें। इसके अलावा अपने ब्लड टेस्ट जरूर करवा लें ताकि ये पता चल सके कि आपको चिकन पॉक्स जैसी बीमारियों से बचने के टीके लगाए गए हैं या नहीं, क्योंकि हो सकता है कि आपको इन बीमारियों को खतरा हो। ऐसे में कोख में पल रहे बच्चे तक इन्फेक्शन ना पहुंचे, इसके लिए आपको इसकी भी जांच करवाना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका वजन बहुत ज़्यादा है और बॉडी मास इंडेक्स यानी कि BMI 23 या इससे अधिक है तो आप अपने डॉक्टर से वजन को कम करने की सलाह जरूर लें। वजन घटाने से आपकी pregnancy conceive करने के चांस तो बढ़ते ही हैं, साथ के साथ आप अपनी pregnancy को सेहतमंद शुरुआत जरूर दे सकती हैं। अगर आपका वजन कम है तो डॉक्टर की मदद से आप अपने वजन को बढ़ा सकती हैं, या फिर अगर आपको पीरियड इरेगुलर है तो ऐसे में भी आप डॉक्टर से ज़रूर बात कर लें ताकि आपको pregnancy conceive होने के अच्छे चांसेस बन सके। वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर आप pregnancy conceive करना चाहती हैं तो आपका BMI 18.5 से लेकर 22.9 के बीच में ही होना चाहिए। उम्मीद है अब आप इन बातों का ध्यान रखेंगे और pregnancy conceive करने से पहले अपना टेस्ट जरूर करवा लेंगे। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।